हेलो गाइस तो आज हम पढ़ेंगे Commutators जो कि क्वांटम मैकेनिक्स का बहुत ही बेसिक और इम्पोर्टेंट पार्ट है, ठीक है? तो Commutators तो सबसे पहले अप्लाई किस पे होता है? क्योंकि क्वांटम मैकेनिक्स का बेसिक पार्ट क्या होता है? ऑपरेटर्स, है ना? हम उसमें पोजीशन या मोमेंटम सिंपल नहीं पढ़ते, हम पढ़ते हैं पोजीशन ऑपरेटर, मोमेंटम ऑपरेटर। तो हम क्वांटम मैकेनिक्स में ऑपरेटर्स की बात करते हैं, इसलिए जो Commutators हैं वो हमारे किसके, हमारे पास ऑपरेटर्स पे लगते हैं, ठीक है। तो लेट्स से कि हमारे पास दो ऑपरेटर्स हैं, ए और बी। तो मैं ऑपरेटर्स को ये कैप साइन से रिप्रेजेंट कर रही हूँ, ठीक है, ए कैप बी कैप, मतलब ऑपरेटर्स हैं ये। तो आप लोग सिंपल भी, मतलब अगर मैं, आप पहले ही अगर आप वो चीज़ ऑब्जर्व करो कि ए और बी ऑपरेटर्स हैं तो आप कैप वगैरह ये अवॉइड भी कर सकते हो अगर आप ए और बी ऑपरेटर्स मान के चल रहे हो, ठीक है। तो Commutators होता क्या है कि अगर मुझे ए और बी का कम्यूटेटर निकालना है, ठीक है, तो क्या होगा, A B minus B A, मतलब ए बी और बी ए का डिफरेंस जो होगा वो हमारे पास क्या होगा, कम्यूटेटर, ठीक है। और अगर हमें ये क्वेश्चन में गिवन है कि जो दो ऑपरेटर्स हैं वो आपस में कम्यूट करते हैं, तो इसका मतलब क्या होगा कि जो उनका कम्यूटेटर होगा ए बी, और कम्यूटेटर को हम रिप्रेजेंट करते हैं दिस ब्रैकेट, स्क्वायर ब्रैकेट, ठीक है। तो जब ए और बी का कम्यूटेटर हमारे पास ज़ीरो होगा, इसका मतलब क्या है कि ए और बी आपस में कम्यूट करते हैं, अदरवाइज वो जो कम्यूटेटर होगा वो कुछ ना कुछ वैल्यू देगा, मतलब नॉट इक्वल टू ज़ीरो होगा, ठीक है। तो ये हमारे पास कम्यूटेटर का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन था कि कम्यूटेटर की वैल्यू होती क्या है, A B equal to A B minus B A. लेकिन अब हमारे पास कोई भी क्वेश्चन अगर हमें सॉल्व करना है, ठीक है, कोई हमें किसी दो ऑपरेटर्स का कम्यूटेटर फाइंड करना है, तो उसके लिए हमारे पास काम आती हैं कुछ प्रॉपर्टीज़, ठीक है। तो ये हमारे पास Commutators की प्रॉपर्टीज़ हैं। तो first and basic property is कि जो हमारे पास दो ऑपरेटर्स हैं, अगर हम उनको इंटरचेंज कर दें तो उनका जो भी हमारे पास आंसर आ रहा होगा वो आंसर तो सेम रहेगा, ठीक है, लेकिन साइन विल बी रिवर्स्ड, ठीक। मतलब अगर एक्स पी मेरे पास आयोटा एच कट है तो जो पी एक्स होगा वो हो जाएगा माइनस आयोटा एच कट। और ये जो वैल्यूज़ हैं ये मैं वैल्यू आपको निकालना ज़रूर सिखाऊँगी, लेकिन अभी सिर्फ ये मैं प्रॉपर्टी के एग्जाम्पल दे रही हूँ कि अगर हम दो ऑपरेटर्स को इंटरचेंज कर दें तो हमारे पास साइन रिवर्स हो जाता है कि अगर एक प्लस है तो दूसरा माइनस, अगर एक माइनस तो दूसरा प्लस, ठीक है। और नेक्स्ट इज कि कोई भी अगर हमारे पास कम्यूटेटर है तो उसमें से अगर कुछ कॉन्स्टेंट्स हैं, जैसे अगर कोई ऑपरेटर नहीं है, उसमें ऑपरेटर को किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई किया हुआ है, तो वो कांस्टेंट कम्यूटेटर से बाहर आ सकता है, ठीक है।
नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है कि अगर कोई भी ऑपरेटर खुद के ऑपरेट मतलब एक ऑपरेटर को उस, उसी ऑपरेटर के साथ अगर हम कम्यूटेटर उसका फाइंड कर रहे हैं तो हमारे पास आंसर क्या होगा? ज़ीरो क्योंकि आ, कोई भी ऑपरेटर है वो अपने साथ तो कम्यूट करेगा ना तो उसकी कम्यूटेटर जो उसका होगा वो क्या होगा? ज़ीरो और ज़रूरी नहीं है कि वो खुद के साथ ही ज़ीरो होगा। अगर उसके साथ कोई और उसका फ़ंक्शन भी है तो उसका आंसर भी क्या होगा? ज़ीरो मतलब उसका कम्यूटेटर भी क्या होगा? ज़ीरो तो एक्स एफ़ एक्स का अगर मैं एग्जांपल लूँ मतलब अगर एक्स एक्स स्क्वेयर है तो ये जो ये दूसरा वाला ऑपरेटर है वो एक्स का ही तो फ़ंक्शन है ना, उसी का ही पॉलिनोमियल है, या फिर एक्स साइन एक्स है ना एक्स कॉज एक्स तो मतलब अगर एक ऑपरेटर और दूसरा ऑपरेटर उसका फ़ंक्शन है तो वो आंसर हमें क्या देंगे? ये सारे के सारे क्या हो जाएँगे? इक्वल टू ज़ीरो तो ये जैसे मैंने x के साथ x का फ़ंक्शन लिया है, ऐसी कोई भी मतलब y, z कोई भी ऐसा हम ऑपरेटर ले लें और उसके साथ अगर उसका कोई भी फ़ंक्शन हो तो हमारे पास कॉम्यूटेटर क्या होगा? ज़ीरो ठीक है? और ये कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं कि जब एक से ज़्यादा ऑपरेटर्स आपके पास आए क्वेश्चन में सॉल्व करने के लिए तो आप उनको कैसे सिंप्लीफाई करें? कि जब ये तीन मतलब एक साइड पे दो ऑपरेटर्स ऐड हो रखे हैं और साथ में तीसरा ऑपरेटर है तो उनको आपने कैसे सॉल्व करना है? तो अगर a plus B comma C का हमें ऑपरेटर कॉम्यूटेटर निकालना है तो क्या करेंगे? ए सी के साथ प्लस बी सी के साथ मतलब ए सी का कॉम्यूटेटर अलग से बी और सी का कॉम्यूटेटर अलग से हम फाइंड करेंगे, ठीक है? सेकंड अगर हमारे पास चार ऑपरेटर्स हो तो उनका कॉम्यूटेटर कैसे? मतलब देखो, कई बार क्वेश्चन में अगर कॉम्प्लिकेशंस हो तो हम उसको प्रॉपर्टी लगा के उसको बहुत ईजिली सिंप्लीफाई कर सकते हैं ना? तो प्रॉपर्टी याद करनी थोड़ी ज़रूरी हो जाती है ऐसे क्वेश्चंस के लिए। तो अब इसमें क्या करना है? एक फिक्स कर लो ए ठीक है? तो ए को सी के साथ पहले, अगर मैं ए को फिक्स कर लूँ ए को सी के साथ ए सी फिर ए को डी के साथ ए डी फिर बी सी का कॉम्यूटेटर फिर बी डी का कॉम्यूटेटर तो ये दोनों तो बहुत ईजी हैं। इसमें थोड़ा सा ध्यान रखना, जब मल्टीप्लाई में दो ऑपरेटर्स है और एक ऑपरेटर सिंगल पड़ा है। तो ये क्या है कि इस टाइम पे ये वाला ऑपरेटर सिंगल है और ये दो ऑपरेटर्स आपस में मल्टीप्लाई में है, ठीक है? तो क्या करेंगे? पहले इस ऑपरेटर को मतलब ये जो दोनों ऑपरेटर हैं, इन दोनों ऑपरेटर को हमने इसके साथ कॉम्यूटेटर निकालना है ना? तो क्या करेंगे? पहले इस ऑपरेटर का इसके साथ और ये जो सी है, ये एज इट इज़ पड़ा रहेगा। इसको फिर हमने बाहर निकाल देना है कॉम्यूटेटर के ब्रैकेट से। और जब ए बी ए को बी के साथ कर दिया तो अब कौन बचा? सी बचा। तो अब ए का किसके साथ होगा कॉम्यूटेटर सी के साथ। लेकिन ये जो बी है वो इधर इधर वाली साइड पे नहीं बाहर आएगा, वो कहाँ आएगा? पहले, क्योंकि वो सी से पहले था। बस ये चीज़ यहाँ पे ध्यान रखनी है कि जब ए और बी का हो रहा है तो सी बी के बाद है ना तो वो बाद में ही आएगा। लेकिन जब ए और सी का हो रहा है तो बी पहले था तो वो पहले आएगा, ब्रैकेट के बाद में नहीं आएगा। इस ब्रैकेट के बाहर इधर और इधर का भी बहुत मतलब लेफ़्ट राइट पे अगर आप ऑपरेटर रख रहे हो, प्रॉपर्टी सॉल्व कर रहे हो, और अगर आपने लेफ़्ट की जगह राइट पे लिख दिया ऑपरेटर मतलब अगर मैंने सी यहाँ पे लिखना था और यहाँ लिख दिया, या बी यहाँ लिखना था तो और यहाँ लिख दिया मतलब लेफ़्ट राइट में भी अगर आप कंफ्यूज हो तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो ये आपने ध्यान रखना है कि अगर ए को बी के साथ कम्यूट करवा रहे हो तो सी क्योंकि बी के बाद आया तो वो इस ब्रैकेट के राइट में आएगा। और बी क्योंकि पहले था, जब ए और सी का कॉम्यूटेटर ले रहे हो तो बी ब्रैकेट के लेफ़्ट में आएगा। तो ये आपने ये ध्यान रखना है। और दूसरी प्रॉपर्टी भी बिल्कुल सिमिलर है, ये आप खुद ट्राई करो देखो। अब मैंने यहाँ पे क्या लिया है कि ए और बी का पहले मैंने कर दिया मल्टीप्लाई और सी यहाँ पे है तो क्या होगा? अगर मतलब मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे पड़ी है और सी अलग है तो है वही है कि इन दोनों ऑपरेटर को सी के साथ लेना है ना? तो पहले मैंने ले लिया ए को सी के साथ और बी क्योंकि ए के बाद था तो वो ब्रैकेट में के लेफ़्ट राइट में आएगा, ठीक है? अब जब बी को सी के साथ लेना है तो ए पहले है तो ए यहाँ पे लेफ़्ट में ही रह जाएगा। तो ये दोनों प्रॉपर्टीज़ इंपॉर्टेंट हैं और थोड़ा सा ध्यान रखने वाली हैं, क्योंकि अगर ये लेफ़्ट राइट जो ऑपरेटर ब्रैकेट के बाहर जो रखने हैं, अगर वो थोड़ा सा भी गड़बड़ हो जाए तो हमारे पास क्वेश्चन पूरा ही गलत हो सकता है। ठीक है? तो ये आप प्रॉपर्टीज़ हैं, इसको ध्यान से देखो। फिर हम नेक्स्ट करते हैं रिलेशन पोजीशन मोमेंटम का। So let's take some useful commutators ठीक है? तो पहला जो हम हम रिलेशन पढ़ेंगे कॉम्यूटेटर्स का, वो होगा पोजीशन मोमेंटम ठीक है? तो ये तो सबसे बेसिक है हमारे पास पोजीशन मोमेंटम का कॉम्यूटेटर कहीं भी कुछ भी सॉल्व करना हो, हमें ये कॉम्यूटेटर्स तो याद ही होने चाहिए। तो मैं उसका एक दो आपको सॉल्व करके दिखाऊँगी, फिर बाद में जनरलाइज कर देंगे कि वो रिलेशंस आपने ऐसे बाय सिमेट्री आप उसको राइट कर सकते हो, है ना? तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं एक्स और पी एक्स का। अब कोई भी जब हमें कॉम्यूटेटर फाइंड करना है है तो वो एक रूल ना तो वो किसी ना किसी चीज़ पे अप्लाई होगा ना। तो क्वांटम मैकेनिक्स में क्या होता है? वेव फ़ंक्शन तो मतलब ये जो कॉम्यूटेटर है, हम साई वेव फ़ंक्शन पे अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है? तो अब हमें कॉम्यूटेटर का उसका याद है कि अगर हमें कॉम्यूटेटर निकालना है तो उसका मतलब क्या होता है? अगर ये ए है और बी है तो इसका मतलब क्या होता है? A B minus B A ठीक है? तो मैंने ये सॉल्व खोल दिया इसको कि X P X minus P X X ठीक है? इस कॉम्यूटेटर को हम ऐसे आगे सिंप्लीफाई कर सकते हैं। अभी जो वेव फ़ंक्शन है ये दोनों के साथ रहेगा ना, क्योंकि हम जिस पे अप्लाई कर रहे हैं वो दोनों दोनों के साथ वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, ठीक है? अब ये जो एक्स कैप है एक्स कैप मतलब पोजीशन ऑपरेटर अब पोजीशन ऑपरेटर तो पोजीशन ही रहेगी तो एक्स कैप को तो हम एक्स एज इट इज़ लिख सकते हैं। लेकिन हमें क्वांटम मैकेनिक्स में position sorry linear momentum operator कैसे लिखते हैं वो हमें पता है। Minus iota H cut curl by curl X ठीक है? तो बस जहाँ जहाँ एक्स कैप है वहाँ आप एक्स लिख दो और पी एक्स कैप की जगह ये ऑपरेटर की वैल्यू उसकी यहाँ पे पुट कर दो। फिर देखो minus iota H cut curl by curl X psi ठीक माइनस एज इट इज़ फिर पी एक्स की वैल्यू फिर से यहाँ पुट कर दी एक्स कैप की जगह X psi as it is अब हम इसको ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे।
तो minus iota h cut x curl by curl x psi अब ये जो डेरिवेटिव पार्शियल डिफरेंशिएशन है कर्ल बाय कर्ल एक्स इसके लेफ़्ट वाला तो एज इट इज़ आ जाएगा और ये किस पे अप्लाई होगा ओनली साई पे, ठीक है? फिर minus minus plus iota h cut curl by curl x लेकिन ये पूरा कर्ल बाय कर्ल एक्स किस पे अप्लाई होगा? एक्स और साई बोथ <clears throat> यहाँ पे मिस्टेक होने के चांसेस हैं। कई बार बच्चे क्या करेंगे, एक चीज़ को ले लेंगे, दूसरी को आ, मतलब दोनों को कंसिडर नहीं करेंगे। अब यहाँ पे कंसिडर करना पड़ेगा क्योंकि डिफ्रेंशिएशन के राइट हैंड साइड पे मतलब इस ये क्योंकि एक ऑपरेटर है ना curl by curl x derivative differentiation एक ऑपरेटर है तो हम ये दो दोनों पे ही अप्लाई करना पड़ेगा। तो अब यहाँ पे क्या लगेगा प्रोडक्ट रूल कि पहले इसका डेरिवेटिव ये एज इट इज़ प्लस फिर इसका डेरिवेटिव ये एज इट इज़ ठीक है? तो ये वाला चीज़ तो सेम एज इट इज़ लिख दिया ये भी iota h cut as it is तो मैंने क्या किया पहले एक्स का डेरिवेटिव ले लिया और साई एज इट इज़ लिख दिया फिर एक्स एज इट इज़ लिख के साई का डेरिवेटिव ले लिया, ठीक? और हमें पता है curl x by x is क्या होता है? वन ठीक है? एक्स का derivative with respect to x one तो जब ये ब्रैकेट खोलेंगे iota h cut psi as it is क्योंकि ये वन हो गया, और फिर iota h cut x curl psi by curl x मतलब ये ब्रैकेट हमने ओपन कर दी। अब हमें दिख रहा है ये एक माइनस और प्लस का सेम टर्म पड़ा है, वो कैंसिल हो गया। तो मतलब मेरे पास एक्स पी एक्स साई की वैल्यू ये आ गई, है ना? ये हमारे पास थे ऑपरेटर्स तो अब साई तो कॉमन था तो मेरे पास इसका मतलब इस कम्यूटेटर की वैल्यू आ गई आयोटा एच कट ठीक है? अब जो हमने फ़र्स्ट प्रॉपर्टी पढ़, पढ़ी है कि अगर कोई सेम ऑपरेटर्स हैं और उनको हम इंटरचेंज कर दें तो साइन क्या हो जाता है? रिवर्स हो जाता है। और ये मैंने एग्जांपल भी लेके दिखाया था। तो एक्स पी एक्स मेरे पास आयोटा एच कट आया तो पी एक्स एक्स भी क्या हो, क्या हो जाएगा? उसका बस साइन रिवर्स हो जाएगा माइनस आयोटा एच कट ठीक है? तो हमने एक्स पी एक्स और पी एक्स एक्स का कॉम्यूटेटर हमें हमारे पास आ गया कि उसकी वैल्यू क्या होगी ठीक? और सिमिलरली हम बाकी अदर पेयर्स के लिए भी कैलकुलेट कर सकते हैं x P y y P y z P z है ना? तो ये सब कुछ हम कैलकुलेट कर सकते हैं। लेकिन कई बार इन रिजल्ट्स को डायरेक्टली अप्लाई करना पड़ता है, ठीक? तो हमें मतलब इतना टाइम नहीं होता एग्जाम में कि हम उसको सॉल्व करके देखें। तो जनरलाइज करने के लिए मैंने एक कॉन्सेप्ट लिखा है कि x i P j equal to iota h cut del i j. We all know del i j Dirac delta function. इसका मतलब क्या होता है कि अगर आई और जे इक्वल हैं तो इसकी वैल्यू क्या होगी? वन, है ना? मतलब अगर ये चीज़ और ये चीज़ वन इक्वल है तो आंसर इसका वन होगा। अगर आई और जे नॉट इक्वल है तो ज़ीरो होगा। मतलब अगर मैं एक्स और पी एक्स ही ले लूँ तो सेम है ना वो, आई जे सेम है, तो हमारे पास आंसर आ जाए आ जाएगा आयोटा एच कट। लेकिन ये एक्स है और मैं ये ले लूँ पी वाई, मतलब इसके इनके इंडेक्स अगर चेंज कर दूँ तो मेरे पास आंसर क्या होगा? ज़ीरो, ठीक।
और कोई एग्जांपल अगर ये जेड है और ये पी जेड है तो आयोटा एच कट आंसर लेकिन अगर ये जेड है और ये पी वाई है या जेड पी अगर ये जेड है और ये पी एक्स है तो भी मेरे पास आंसर ज़ीरो तो मतलब ये जनरलाइज रिज़ल्ट हमें याद रखना है और डेल इस डिराक डेल्टा फ़ंक्शन की प्रॉपर्टी हमें पता होनी चाहिए कि ये सेम वैल्यू सेम इंडेक्स के लिए वन देता है वैल्यू और अगर आई और जे नॉट इक्वल हो तो ये आंसर हमें ज़ीरो देता है। ठीक है तो हमने पोजीशन और मोमेंट हाँ पोजीशन और मोमेंटम का रिलेशन देख लिया एक्स पी एक्स और पी एक्स एक्स और जनरलाइज कर लिया तो ये कहीं भी हम डायरेक्टली भी यूज़ कर सकते हैं अब, ठीक है? अब एक और इंपॉर्टेंट रिलेशन जो हमें यूज़ करना पड़ता है, वो है एंगुलर मोमेंटम और पोजीशन कम्यूटेटर तो सबसे पहले angular momentum we all know R vector cross P vector cross product होता है वो मोमेंटम और पोजीशन का। और अगर मैं आर वेक्टर की वैल्यू ये पुट कर दूँ और पी वेक्टर की वैल्यू ये मतलब उनको कंपोनेंट्स में रिजॉल्व करके ये वैल्यूज पुट कर दूँ अगर तो मेरे पास आ, मतलब उनका क्रॉस प्रोडक्ट जैसे हम डिटर्मिनेंट से सॉल्व करते हैं पूरा क्रॉस प्रोडक्ट अगर हम फाइंड करें तो मेरे पास L X L Y L Z की वैल्यू आती है ये ठीक है? और इसको याद करने के लिए बहुत ही सिंपल मेथड है X Y Z cyclic order में बना लो ठीक है? और ये अगर हमारे पास ऐसे एरोज हैं तो इसका मतलब साइन क्या होगा? पॉजिटिव अगर अपोजिट जाना पड़ेगा तो साइन आ जाएगा नेगेटिव ठीक है? तो बस हर हर रिलेशन में यही चीज़ यूज़ होनी है। तो मान लो मेरे को एल एक्स लिखना है तो एल एक्स लिखने के लिए क्या करेंगे? वाई एक्स के बाद वाई आ रहा है और फिर अगला जो आ रहा है कॉम्पोनेंट उसका लीनियर मोमेंटम लिखना है। तो वाई पी जेड और माइनस फिर उसका ऑपोजिट कि जिसका लीनियर मोमेंटम कंपोनेंट था वो अब पोजीशन आएगा और वाई सिंपल था पोजीशन था तो उसका क्या आ जाएगा? मोमेंटम कंपोनेंट ठीक है? तो Y P Z minus Z P Y symmetry है। वाई के बाद जेड आता है तो Z P X minus X P Z similarly L Z के लिए जेड के बाद एक्स वाई तो X P Y minus Y P X ठीक है? तो सिमेट्री के थ्रू आप याद भी कर सकते हो या फिर आप सॉल्व करके करना चाहो तो इस मेथड से क्रॉस प्रोडक्ट निकाल के आप सॉल्व भी कर सकते हो। तो क्योंकि हमें ये कम्यूटेटर के रिलेशंस फाइंड करने हैं तो पहले इनकी वैल्यूज़ पता होनी चाहिए। तो ये हमने L X L Y L Z की वैल्यूज़ निकाल ली। अब मैं कम्यूटेटर रिलेशन फाइंड करूँगी एल एक्स और एक्स का, ठीक है? तो मतलब ये मैंने लिया linear angular momentum of X X component लिया एंगुलर मोमेंटम का, और साथ में पोजीशन भी लिया है एक्स वाला, ठीक? तो अब इसका कम्यूटेटर का पहले formula L X X minus X L X I अब ये अब क्योंकि हमें एल एक्स की वैल्यू जो है, ये ये होती है, ठीक है, और साथ में एक्स है तो चाहे तो वैसे भी कर सकते हो जैसे मैंने मोमेंटम और उसका पोजीशन का करके बताया, साई लगा के सब कुछ डेरिवेटिव, बस वो लेंथ ही हो जाएगा। इसमें हम प्रॉपर्टीज से करेंगे क्योंकि प्रॉपर्टीज से ईजी होता है बहुत, ठीक है। तो मैं ये प्रॉपर्टीज जो मैंने अभी आपको पढ़ाई है उससे करेंगे हम, क्योंकि यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ए मान लो, ये बी मान लो, तो ये दो हो गए सब्ट्रैक्शन में और एक हो गया सिंगल तो हमें पता है कि इसको इसके साथ भी करना होता है और फिर इसको इसके साथ भी, बीच में अगर प्लस हो तो प्लस, माइनस है तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा। ठीक है तो हमने फोर ए प्रॉपर्टी देखी थी, उसके अकॉर्डिंग मैंने ये सॉल्व कर दिया। मतलब एल एक्स की वैल्यू पुट की है, एक्स एज it is रखा और फिर प्रॉपर्टी से उसको सेपरेटली Commutators अलग अलग बना लिए, ठीक है। और ये मैंने फिर उसके बाद अब ये प्रॉपर्टी, अब यहाँ पे फिर से वो प्रॉपर्टी अप्लाई होगी जहाँ मल्टीप्लाई वाली है जो मैंने लिखी है कि यहाँ पे ये दोनों प्रोडक्ट में है और एक सिंगल है। तो जब प्रोडक्ट में है तो क्या करते हैं, इसको इसके साथ, ये एज it is बाहर, फिर ये ए को ए एज it is, फिर बी को सी के साथ, है ना। तो मतलब ये दोनों ही ऑपरेटर्स को सी के साथ हमें कम्यूटेटर फाइंड करना है। तो अब यहाँ पे पहले मैंने ये रेड वाला जो मैंने एरो बनाया तो उसमें हम क्या करेंगे, पहले इसको सॉल्व करेंगे। तो क्या लिखा, y को x के साथ, पी जेड वाई के बाद था तो लेफ्ट राइट में आया, ठीक है। फिर प्लस अब इसको इसके साथ लेना है, पी जेड को x के साथ कम्यूटेटर, y क्योंकि इससे पहले था तो वो ब्रैकेट के लेफ्ट में आया, ठीक। मतलब ये प्रॉपर्टी ना भी याद हो ना आप लोगों को, आप सिंपली इसको बस ये चीज़ देख सकते हो कि जो पहले है वो पहले ही आएगा, जो बाद में है वो बाद में आएगा। अब ये माइनस एज it is और ये मैंने ब्लैक वाला फिर सॉल्व किया, तो अब क्या करना है, इसको इसके साथ ये एज it is, फिर इसको इसके साथ ये एज it is, है ना। तो z को x के साथ लिया, पी वाई राइट में, फिर plus z as it is P Y x के साथ। तो मतलब अब z क्योंकि पी वाई से पहले था तो वो लेफ्ट में आ गया, ठीक। अब क्योंकि हमें पता है कि वाई एक्स भी क्या होगा, ज़ीरो, क्योंकि एक्स मतलब कोई एक पोजीशन दूसरे पोजीशन के साथ कम्यूट थोड़ी कम्यूट करेगा ना, वो तो कोई वैल्यू थोड़ी देगा। तो Y X zero, P Z X, अब हमने देखा कि पोजीशन और मोमेंटम का जो रिलेशन है वो सिर्फ क्या, वो किस पे डिपेंड करता है, डिराक डेल्टा फंक्शन पे। अब डिराक डेल्टा फंक्शन की वैल्यू कब होती है, वन, जब वो दोनों सेम हो। अब ये सेम कंपोनेंट्स नहीं है, ठीक है, तो ये भी ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, तो मेरे पास एल एक्स एक्स की वैल्यू क्या आ गई, ज़ीरो। अब हम करते हैं वाई एल एक्स का रिलेशन। अब एल एक्स की वैल्यू पुट की, ठीक, अब फिर से प्रॉपर्टी लगा दी, इसको सेपरेट इसको सेपरेट, तो यहाँ पे भी वाई वाई के साथ होगा P Z as it is plus ये वाई, फिर यहाँ रहेगा ये वाला वाई और वाई को पी जेड के साथ, ठीक है, मतलब ये अब हम प्रॉपर्टी लगा रहे हैं। फिर माइनस, अब ये पहले जेड के साथ P Y as it is, फिर जेड पहले और वाई पी वाई के साथ, है ना। तो अब वाई वाई हमें पता है कि ज़ीरो होगा, वाई वाई का कम्यूटेटर रिलेशन ज़ीरो, क्योंकि कम्यूट करता है ना इटसेल्फ, जो ऑपरेटर होता है अपने साथ तो कम्यूट करेगा। वाई पी जेड भी ज़ीरो, वाई जेड भी ज़ीरो, लेकिन Y P Y is iota H cut, ये हमने अभी अभी निकाला है जनरल रिलेशन, मैंने एक्स और पी एक्स का निकाल के दिखाया था, ये वाई पी वाई का है तो ये आयोटा एच कट, तो मेरे पास क्या आ गया, आयोटा एच कट जेड, तो मतलब वाई एल एक्स क्या आ गया, आयोटा एच कट जेड। तो फिर सिमिलरली ऐसे ही हम सॉल्व कर सकते हैं, मैंने आपको दो एग्जाम्पल सॉल्व करके दिखा दिए। अब सिमेट्री के थ्रू हम इसको लिख सकते हैं, ठीक है।
फिर से ये साइक्लिक ऑर्डर याद रखना है। एक्स वाई जेड अगर ये डायरेक्शन रहेगी तो पॉजिटिव अगर उल्टा जाना पड़ेगा तो नेगेटिव ठीक? तो अगर मेरे को लिखना है एक्स एल वाई तो हमें पता है आयोटा एच कट अब एक्स एल वाई इस डायरेक्शन में जा रहे हैं तो पॉजिटिव साइन आएगा, ठीक है, साथ में जेड आ जाएगा आयोटा एच कट जेड अब फिर ऐसी वाई एल अब जो सिमिलर होंगे वो ज़ीरो देंगे हमें, ठीक है, ये हमने सॉल्व करके देखा है अभी तो Y L Y zero Z L Y देखो जेड और वाई तो हमें कैसे जाना पड़ रहा है? ऐसे डायरेक्शन में तो इस, जब ऐसे डायरेक्शन में होता है तो पॉजिटिव आता है तो इस डायरेक्शन में क्या हो जाएगा हमारे पास साइन क्या आएगा? नेगेटिव और आयोटा एच कट साथ में, क्योंकि जेड और वाई जाने के बाद हमारे पास क्या मिलेगा हमें एक्स तो मतलब सिमेट्री है, बस ये मेन हमें याद होना चाहिए साइक्लिक ऑर्डर उसके बाद हम जो मर्जी, बस एक हमें सॉल्व करके आंसर आना चाहिए, उसके बाद हम सारा का सारा सिमेट्री से ही सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है? तो एक्स एल वाई मतलब जब पोजीशन और एंगुलर मोमेंटम का रिलेशन होगा तो पोजीशन ही आएगा आंसर लास्ट में, और साथ में आयोटा एच कट और साइन हम यहाँ से देख सकते हैं। और अगर सेम होगा तो कुछ भी नहीं आएगा ज़ीरो आएगा। बस ये चीज़ याद रखनी है कि यहाँ पे क्या आएगा पोजीशन या कुछ और। तो यहाँ पे पोजीशन आनी है और थर्ड वाली आनी है, जो ये इन दो कंपोनेंट्स की बात हो रही है तो तीसरा कंपोनेंट आना है। तो एक्स और वाई की बात हो चुकी है तो तीसरा कंपोनेंट कौन बचा? जेड और जब एक्स और वाई की फॉर्म इधर गए तो इस डायरेक्शन में गए तो इसलिए आंसर पॉजिटिव में आया। तो बस ये सिमेट्री के थ्रू हमने इसको बना लेना है। बहुत ईजी है रिलेशन एक अगर सॉल्व करना आ गया तो कोई भी अब सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट भी इंपॉर्टेंट है एंगुलर मोमेंटम और लीनियर मोमेंटम ऑपरेटर का रिलेशन अब वही है, बस अब सिंपल है, जो बेसिक कर चुके हो तो इसमें कुछ भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पे बस एक्स की जगह पी एक्स है मोमेंटम है लीनियर मोमेंटम ठीक? और एल एक्स की वैल्यू मैंने पुट कर दी। फिर से प्रॉपर्टी सेपरेट करो प्रॉपर्टी लगाओ मतलब कम्यूटेटर सेपरेट करो। और फिर यहाँ पे प्रॉपर्टी मल्टीप्लाई वाली कि पहले इसको इसके साथ, ये एज it is फिर इसको इसके साथ, ये पहले आया तो ये लेफ़्ट में। सिमिलरली इसका हमने प्रॉपर्टी सॉल्व करी और ये सभी वैल्यूज़ हमें ज़ीरो दे देंगी तो आंसर आ जाएगा ज़ीरो। अब पी जेड एल एक्स है तो एल एक्स की वैल्यू पुट की, ठीक? और फिर फिर से प्रॉपर्टी लगा के सेपरेट किया इनको, फिर फिर से वही वाली प्रॉपर्टी मल्टीप्लाई वाली, पहले इसको इसके साथ कॉम्यूटेटर लगाना है और ये बाहर, फिर इसको इसके साथ लगाना है वाई क्योंकि पहले था तो वो लेफ़्ट में आएगा। सिमिलरली ऐसे ब्रैकेट सॉल्व किया, ठीक है? अब पी जेड वाई तो ज़ीरो है, ये भी ज़ीरो है पी जेड पी जेड लेकिन पी जेड जेड हमें, हम आ, पता है माइनस आयोटा एच कट हमने ये देखा था कि जेड पी जेड क्या होता है? आयोटा एच कट और जब पी जेड जेड होगा तो ये प्रॉपर्टी है कि वो अपना साइन रिवर्स कर लेता है तो minus iota H cut P Y as it is और पी जेड पी वाई भी ज़ीरो तो मेरे पास ये आंसर आ गया, ठीक है? तो मतलब पी जेड एल एक्स मतलब जो यहाँ पे कंपोनेंट है ना एंगुलर एंगुलर मोमेंटम के साथ मतलब जब यहाँ पे एक्स था तो यहाँ पे दूसरा कंपोनेंट आता था, वो भी पोजीशन का आता था। अब लीनियर मोमेंटम है तो लीनियर मोमेंटम का ही कंपोनेंट इधर आयोटा एच कट के बाद आंसर में आना है, बस आप ये याद रख सकते हो। तो जेड और वाई की, जेड और एक्स की बात हो चुकी है तो तीसरा कंपोनेंट कौन बचा? वाई, तो यहाँ पे वाई आएगा। और ये जो मैंने आपको बताया कि जो साइन है कि प्लस आएगा या माइनस, वो आप इस डायग्राम से याद करोगे, बहुत ईजी है, बस साइक्लिक ऑर्डर होना चाहिए, ठीक है। तो ये मैंने फिर से वही सिमिलरली Commutators बाकी रिलेशंस भी लिख दिए, इसको हम आराम से सिमेट्री के थ्रू लिख सकते हैं। पी एक्स एल वाई, ये देखो मैं समझाती हूँ, एक्स वाई की बात हो चुकी है तो जेड की बात होगी ऑब्वियसली। अब अब क्योंकि यहाँ पे पी एक्स है मतलब लीनियर मोमेंटम है, तो यहाँ पे भी लीनियर मोमेंटम का ही कंपोनेंट होगा, तो जेड का जेड कंपोनेंट, ठीक है, पी जेड का यहाँ पे आ गया, मतलब लीनियर मोमेंटम का जेड कंपोनेंट पी जेड। और पॉजिटिव क्यों आया? क्योंकि एक्स वाई, तो इसलिए पॉजिटिव। तो ऐसे करके ये सारे सिमेट्री के रिले मतलब सिमेट्री से हमने इस रिलेशंस को लिख दिया। पी वाई एल जेड, देखो ये कोई भी रिलेशन मतलब एक भी कोई भी उठा लो। अब वाई और जेड के बाद एक्स आया ऑब्वियसली, तो हमने यहाँ पे पी एक्स लिख दिया। और पॉजिटिव क्यों आया? क्योंकि वाई और जेड के बाद आगे क्या है? प्लस आयोटा एच कट, ठीक। और जब सेम कंपोनेंट्स हो गए उसका ज़ीरो आना है, बस ये याद रखना है। Similarly P X L X, तो ये हमें ज़ीरो आने हैं, बाकी सब हमने बहुत ईजिली सिमेट्री के थ्रू लिख देना है, ठीक। अब ये तो हो गए तीन कॉम्यूटेट तीन रिलेशंस, कौन कौन से? Position momentum, angular momentum position और एंगुलर मोमेंटम का लीनियर मोमेंटम, है ना। ये तीन हमने Commutators पढ़ लिए। अब जो ये मेन है हमारे पास एंगुलर मोमेंटम, उस एंगुलर मोमेंटम का खुद के साथ ही Commutators हम थोड़ा सा फाइंड कर लेते हैं एक दो, ठीक है। और पहली बात तो ये याद रखना है, खुद के साथ तो ऑब्वियसली वो ज़ीरो ही होगा, L X L X L Y L Y L Z L Z zero. तो मैं ये आपको सॉल्व करके दिखाती हूँ एल एक्स एल वाई। अब जब L X L Y solve करना है, हमें दोनों की वैल्यूज़ पता है, ठीक, लेकिन हमें वो एक कोई कोई भी एक की वैल्यू सॉल्व कर मतलब पुट करनी है, दोनों की वैल्यूज़ नहीं पुट करनी है, वो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमें इसको मतलब जब हम सेपरेट करेंगे कंपोनेंट्स Commutators, तो हमें पी जेड और L Y Z L Y इन सब के रिलेशन हम पहले कर चुके हैं ना, मतलब एंगुलर मोमेंटम और लीनियर मोमेंटम का कम्यूटेटर तो हमें पहले ही पता है। तो एंगुलर मोमेंटम में आ, मतलब एंगुलर मोमेंटम को दोनों को ही कन्वर्ट क्यों करना, तो एक को कन्वर्ट कर दिया, दूसरे को एज it is रहने दो, ठीक है। तो जब हमने एक कंपोनेंट की वैल्यू पुट कर दी एंगुलर मोमेंटम की, अब हम फिर से वही जैसे मतलब अब सिंपल है सॉल्व करना है। पहले इसको इसके साथ हमने वो वाली प्रॉपर्टी सॉल्व कर दी, अलग अलग Commutators निकाल दिए, फिर उसके बाद वो मल्टीप्लाई वाली कि पहले इसको इसके साथ कम्यूट करना है, फिर P Z as it is, फिर इसको इसके साथ और ये Y as it is. Similarly Z L Y, P Y as it is, फिर जेड एज इट इज़ यहाँ पे और पी वाई एल वाई। मतलब जब जहाँ भी दो हमारे पास ऑपरेटर्स हैं, उन दोनों ऑपरेटर्स को हमने तीसरे वाले ऑपरेटर के साथ कम्यूटेटर रिलेशन निकालना है, एक एज इट इज़ रख के। अब वो एक एज इट इज़ कैसे रखना है वो मैंने आपको बताया, जो बाद में होगा वो राइट में, जो पहले होगा वो लेफ्ट में। बस ये चीज़ याद रखनी है, प्रॉपर्टी याद हो चाहे ना हो, बस सिंपल आपको ये समझ आ गया है, उसको आप अप्लाई कर सकते हो। अब वाई एल वाई अभी मैंने आपको बताया कि कोई भी कम्यूटेट एंगुलर मोमेंटम के साथ अगर आपने वही कंपोनेंट पोजीशन वाला लिया है तो हमारे पास कम्यूटेटर ज़ीरो आ रहा है। सॉल्व करके देखा है, उसको याद रख लो, ठीक है, सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं। अब आप देख रहे हो कि जब हमने ये वाला कम्यूटेटर जब हम सॉल्व करें, हमें कितने सारे कम्यूटेटर रिलेशंस की ज़रूरत पड़ रही है। तो सोचो अगर हम ये सारे पहले ही मतलब सॉल्व करके देखने पड़े हमें, तो कितना लेंथी होगा ये इतना सा प्रोसीजर। तो अगर हमें वो जनरलाइज करके अगर हमें याद हो जाए वो चीज़, तो हम डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं कि वाई एल वाई क्या था, ज़ीरो, ठीक है। पी जेड एल वाई क्या था, अब क्योंकि ये दोनों डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं और कौन से हैं, जेड और वाई, तो थर्ड कंपोनेंट कौन बचा, एक्स, तो पी एक्स आएगा। अब और वो मैंने आपको बताया कि जेड वाई मतलब अब उल्टा चले गए ना, जेड और वाई, ये देखो जेड वाई, तो ये कौन सा साइन हो गया, नेगेटिव। तो बस ये जनरलाइज करके अगर आपको याद होगा तो आप कोई भी क्वेश्चन में ये छोटे छोटे से आप इसको अप्लाई कर सकते हो, नहीं तो आपको सारे के सारे सॉल्व करके देखने पड़ेंगे। तो वाई एज इट इज़ रखा, minus iota H cut P X की वैल्यू आ गई, ये माइनस एज इट इज़, इसका कम्यूटेटर रिलेशन, अब जेड है वाई है तो कौन बचा, एक्स बचा। अब क्योंकि यहाँ पे पोजीशन है तो पोजीशन वाला ही आएगा, लीनियर मोमेंटम का कंपोनेंट नहीं आएगा। और क्योंकि फिर से जेड और वाई रिवर्स जा रहे हैं तो माइनस साइन, फिर P Y as it is, और ये ज़ीरो है, तो जब उनको ज़ीरो ज़ीरो हटा देंगे और जो हमारे पास बचेगा और उसमें से जब मैं आयोटा एच कट कॉमन ले लूँगी X P Y minus Y P X, तो ये X P Y minus Y P X किसकी वैल्यू है, एल जेड की, ठीक है। तो बस इसकी वैल्यू एल जेड पुट कर दी, तो मेरे पास एल एक्स एल वाई क्या आ गया, iota H cut L Z. तो यहाँ से सिमेट्री अगर बनाएं तो क्या हो रहा है, एक्स वाई जेड, ठीक, और किस क्या आ रहा है कंपोनेंट, एंगुलर मोमेंटम ही आ रहा है क्योंकि यहाँ पे भी एंगुलर मोमेंटम है, तो जेड तो आना है लेकिन किसका है, एल का आना है, मतलब Z component of angular momentum, और आयोटा एच कट आना है। और पॉजिटिव क्यों आना है, क्योंकि एक्स वाई वो साइक्लिक ऑर्डर है, ठीक है। बस ये साइक्लिक ऑर्डर तो आपने भूलना ही नहीं है, ये वाला एक्स वाई जेड पॉजिटिव, अगर रिवर्स है तो नेगेटिव, बस बहुत ईजीली। अब बस ये सिमेट्री फॉलो करके हम सारे के सारे Commutators को ऐसे लिख सकते हैं। जब सेम होंगे obviously zero, X Y Z और साइक्लिक ऑर्डर है तो positive iota H cut, X Z तो एल वाई, क्योंकि एक्स और जेड दो कंपोनेंट्स है, तीसरा वाई बचा, और क्योंकि ये ऑपोजिट जा रहे हैं एक्स जेड, इस ये दूसरा डायरेक्शन है, है ना, तो यहाँ पे क्या आ गया, माइनस आयोटा एच कट। तो अभी सारे के सारी इस बाय सिमेट्री जो मैंने लिखे हैं सारे रिलेशंस आप देख सकते हो। अब आपको बहुत ईजिली ये सारे Commutators solve करने आ गए होंगे I hope. और मतलब आपको ये पता चल गया होगा कि अगर जो, जो मैंने तीन रिलेशंस पहले डिस्कस किए हैं, कोई भी, कोई भी तीन रिलेशन, मतलब जो मैंने वो इम्पोर्टेंट वाले रिलेशंस डिस्कस किए हैं, उस, उनको आप कहीं भी यूज़ करना आपको पड़ सकता है। तो अगर आप वो जनरलाइज करके याद कर लोगे तो कोई भी अगर आपको सॉल्व करने के लिए आएगा क्वेश्चन में तो उनको आप डायरेक्ट रिजल्ट्स यूज़ कर सकते हो। तो आप कोई भी कॉम्यूटेटर फिर आप फाइंड कर सकते हो। कॉम्यूटेटर को सॉल्व करने के लिए वही जो मेथड हमने अभी तक जो भी डिस्कस किए हैं, एग्जाम्पल्स किए हैं, उसी तरीके से आपने properties लगा के सॉल्व करना है। तो I hope कि आपको Commutators का ये लेक्चर ईजी लगा, लगेगा वीडियो देख के, ठीक है। तो thank you so much पूरी वीडियो देखने के लिए, और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हो। Thank you.